लगी है। दरअसल क्राइम ब्रांच की एक टीम जो है दाहोद दाहोद पहुंची थी और वहीं से बस स्टैंड पर जो है वहीं से अक्षय को पुलिस ने गिरफ्तार करके सूरत लाई है। अब आगे क्या कुछ क्राइम ब्रांच इस पूरे मामले में तहकीकात करती है, ये देखने वाली बात होगी। सूरत से कैमरामैन उमंग के साथ राजेश विश्वकर्मा, ब्यूरो रिपोर्ट, सूरत। सूरत शहर में एक बार फिर जो है कहीं ना कहीं डबल हत्या के बाद जो है शहर में सनसनी फैल गई थी। दरअसल चौक पुलिस थाने की हद में तापी तट के किनारे जो है एक डेड बॉडी पुलिस को बरामद होती है और डेड बॉडी पुलिस को बरामद होने के बाद जब उस डेड बॉडी को पुलिस पहुंचती है और उसके बाद जो है उसी के ठीक जो है आगे जो एक और डेड बॉडी पुलिस को बरामद होती है, यानी कि डबल मर्डर मर्डर का जो है कहीं ना कहीं वहां पर संदेह पुलिस को होता है। दोनों डेड बॉडी पुलिस बरामद करती है और उसके बाद जो है डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए सूरत सिविल भेजा जाता है। इस पूरे मामले में चौक पुलिस और क्राइम ब्रांच की जो टीम है वो इन्वेस्टिगेट शुरू करती है। दरअसल जिस सबसे पहले जिस लेडी की यानी कि जिस औरत की डेड बॉडी मिली थी उस औरत का कहीं ना कहीं संबंध उसके ही दोस्त के के साथ था। यही वजह है कि दोस्त की जो पत्नी थी उसने कौशिक का जो है जो एक पुरुष का हत्या किया गया था उसे बताया गया था कि तुम्हारी पत्नी का जो अवैध संबंध है कहीं ना कहीं किसी और के साथ है। यही वजह है कि कौशिक जो है अपने पत्नी को है गला दबाकर उसकी हत्या कर देता है, जिसके बाद जो है हत्या करने के बाद पुलिस के मुताबिक जो है उसी घर में रहने वाला उसका दोस्त जो है अक्षय उसी रिक्शा में बैठकर लाश को ठिकाने लगाने के लिए तापी के तट के किनारे पहुंचता है, जहां पर कौशिक और अक्षय के बीच में दोनों के साथ जो है हाथापाई होता है और उसी के बीच जो है अक्षय पत्थर से वार कर कौशिक को वहीं मौत के घाट उतार देता है, जिसके बाद जो है कौशिक की वहीं पर हत्या हो जाती है। इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन पुलिस करने के बाद जो है जब कौशिक के घर पहुंचती है क्राइम ब्रांच, तो वहां पर न वहां अक्षय और उसकी पत्नी दोनों फरार मिले क्योंकि वहां पर मौजूद नहीं थे। लिहाजा क्राइम ब्रांच को उन दोनों पर शक होता है और वहां से पुलिस जो है एक टीम।